नमस्कार दर्शकों, मैं पूजा फिर से हाजिर हूँ। मैं आपका स्वागत करती हूँ आवाहन इस कार्यक्रम में। दर्शकों, अगर हम बैठकर सोचें कि एक जोक को हम बार-बार नहीं सुन सकते, पहली बार सुने तो हमें हंसी आती है, फिर से वही जोक हम दोबारा सुने तो हमें थोड़ी कम हंसी आती है, और वही जोक हम बार-बार सुने तो हमें हंसी नहीं आती। तो क्यों नहीं हम एक ही गम को बार-बार लेकर दुखी होते रहते हैं, ऐसा क्यों है? दर्शकों, कहा जाता है कि आगे आने वाले की आगे आने वाले समय की चिंता अगर हम करें और भूतकाल में जो हुआ उसको ले लेकर हम परेशान हों तो हमारे आज की खुशी हम कभी नहीं पा सकते। तो आइए ये कार्यक्रम आज की ये कड़ी हम शुरू करते हैं। हमारा मार्गदर्शन करने के लिए हमारे बीच हैं राजयोगिनी ब्रह्मा कुमारी उषा दीदी जी। दीदी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्ते।
नमस्ते। आ, तो दीदी, पिछली कड़ी में हमने जो बात की थी कि सहन शक्ति को लेकर, कि सहन शक्ति हमें चाहिए, व्यक्तियों के लिए हमें सहन करना चाहिए और सिचुएशंस को हमें फेस करना चाहिए।
हम्म।
तो आज हम आपसे जानना चाहते हैं कि जो सामना करने की शक्ति है, फेस, वो हम कैसे करें, माना डिफरेंट सिचुएशंस को फेस करना क्या है और उनके सामने झुकना क्या है।
ऐसा है कि जब अलग-अलग प्रकार की सिचुएशन आती है तो हमें पहले उस सिचुएशन को समझना ज़रूरी है कि ये सिचुएशन हमसे क्या डिमांड कर रही है, है ना।
जी।
उस तरह से फिर फेस करना, है ना। कि मान लो कि आप किसी दुकान में गए हैं और उस दुकान में कोई व्यक्ति आपके पैसे के पीछे पड़ा है, तो अलग तरीके से वो परेशान कर रहा हो, या कोई भी ऐसे आप मानो कि कहीं रास्ते पर जा रहे हैं और कुछ लोगों ने आपको घेर लिया, तो पहले हमें ये समझना है कि उसको क्या चाहिए।
जी।
वो मेरे पैसे के पीछे पड़ा है, वो मेरे को यूं ही परेशान कर रहा है, या मेरे चरित्र के पीछे पड़ा है।
हम्म।
तो तीनों में अलग-अलग रिएक्शन होगा। अगर हाँ वो मेरे पैसे के पीछे पड़ा है, दे दो पैसा, एक दिन की कमाई जाएगी ना,
हम्म।
दूसरे दिन कमा लेंगे, लेकिन उस पैसे को बचाने में कहीं अपनी जान खतरे में नहीं डाल दो, है ना।
जी। हम्म।
तो ऐसी हालत में फेस करने में पैसा दे देना ज़्यादा उचित है। या अगर मानो आपके पास कुछ चीज़ें हैं और वो सोना चांदी उसके पीछे पड़ा है, तो आप जो भी है अपने पास उतार के दे दीजिए।
क्योंकि शायद वो उसी में सेटिस्फाइड हो जाने वाला है। एक रिंग या एक घड़ी या एक चेन आदि बचाने के लिए आप अपनी जान को खतरे में डालो, उसके बाद भी आपको ख़त्म करके वो ले तो जाने वाला ही है, है ना।
जी।
तो बेहतर है कि आप उसको दे दो।
आ, दीदी ये सिचुएशन के सामने झुकना या डरना नहीं हुआ?
लेकिन उस समय अगर आप उसको बचाने का प्रयत्न करेंगे क्या होगा?
खुद की हानि होगी।
खुद की हानि होगी, खुद की जान ही चली जानी है, ले तो उसको जाना ही है कैसे भी करके।
हम्म। जी।
तो यहाँ पर ये समझदारी को यूज़ करना है कि भाई इसको अगर पैसा ही चाहिए, सोना चांदी ही चाहिए, या जो मेरे पास है वही चाहिए, दे दो, तो वो दे दो, उससे कोई हमारा कम नहीं हो जाने वाला है।
हम्म।
परंतु हाँ, अगर वो व्यक्ति मेरे चरित्र के पीछे पड़ा है तो जान चली जाए, चरित्र न जाए, है ना।
हम्म। जी।
भावार्थ ये है कि सिचुएशन को देख करके, उसको एनालाइज करके उस अनुसार अपना रिस्पॉन्स निकालना बहुत ज़रूरी है। उस तरीके से फेस करो।
जी।
हाँ, अगर आपके पास भागने की है मार्जिन, आप भाग सकते हैं, बहुत अच्छी बात है। तो कहाँ पर फाइट करना पड़ता है, कहाँ पर फ्लाइट करना पड़ता है, दोनों में से एक रिस्पॉन्स ज़रूरी है।
हम्म।
अगर आप फाइट कर सकते हैं तो अच्छी बात है, लेकिन अगर आप में फाइट करने की ताकत नहीं है, फ्लाइट करने का मार्जिन है, फ्लाइट कीजिए, नहीं है तो दे देना ज़्यादा उचित है,
जी, फ्लाइट करना माना छोड़ छोड़ के चले जाना।
छोड़ दो। हाँ, छोड़ के चले जाओ आप, उसको कह दो भाई। जैसे कई बार हम देखते हैं कि विदेशों में, जैसे अफ्रीकन कंट्रीज़ के अंदर ख़ास करके देखा गया है कि कई लोग आते ही हैं क्योंकि वो गरीबी से उनका बेहाल हो रहा है, उनको पैसे ही चाहिए।
हम्म।
तो जब पैसे ही चाहिए तो होगा जितना होगा आपके पर्स में कितना हो सकता है, है ना, पाँच दस हज़ार हो मैक्सिमम, उससे ज़्यादा तो लेकर नहीं चलते हैं, दे दो उसको।
जी।
लेकिन जान को तो खतरा नहीं है, लेकिन उसको बचाने में कई बार आप सब कुछ हाथ धो देते हैं।
जी।
तो समझदारी को यूज़ करना होता है।
दीदी ये तो एक सिचुएशन हुई, अब ऐसी कोई सिचुएशन हो, मान लो किसी अपने ने शरीर छोड़ दिया, तो उस सिचुएशन को कैसे फेस किया जाए?
जैसे शरीर छोड़ दिया, ये बात तो ठीक है कि उस चीज़ का हमें दुख तो है, है ना, लेकिन उसमें भी चलो कोई बुजुर्ग व्यक्ति ने शरीर छोड़ा, भले अपना प्रिय है लेकिन बुजुर्ग अवस्था हो गई थी, काफ़ी समय से बीमार थे, तो ये अंदर में राहत आती है कि चलो उस पीड़ा से, दुख दर्द से वो मुक्त हो गया।
हम्म। जी।
लेकिन हाँ, अगर यंग व्यक्ति अपने कोई निकट का व्यक्ति हो और यंग है और डायनामिक है और वो शरीर छोड़ देता है, तो ज़रूर है कि उसका गम तो आएगा जीवन के अंदर। हम ये नहीं कहते हैं कि गम नहीं करो, लेकिन अब जब वो आत्मा विदाई ले रही है तो उस वक्त उसको आंसुओं का उपहार क्यों दे?
जी।
उसको अच्छी भावनाएं, दुआएं कि जहाँ भी आगे जाना है उसको अपनी यात्रा पर, वहाँ के लिए वो और सुखी हो जाए, यहाँ से और अच्छी जगह पर जाए, यही हम दुआएं करके उसको भेजें तो ज़्यादा उचित होगा। क्योंकि जितना व्यक्ति रोता है और रो रो करके अपने आप को परेशान करता है और वो रोने के वाइब्रेशंस उस आत्मा को भी पहुंचते हैं, तो उसको भी जैसे खींच होती है वापस आने की, आ नहीं सकता है तो वो भी तकलीफ को भोगता है।
जी।
तो जब वो आत्मा जा रही है, सदा के लिए विदाई ले रही है और हम उस बात को समझते हैं, तो उसको दुआएं देते हुए हम विदाई दें। जितना आशीर्वाद दे करके विदाई देते हैं उतना उसको सुकून मिलता है और शायद आगे की जर्नी उसकी और उस दुआओं से अच्छी हो जाए, है ना। तो इसीलिए सिचुएशन को देख करके वहाँ पर भी कि किस तरह का व्यक्ति ने शरीर छोड़ा है, कोई बीमारी से पीड़ित था और छोड़ा, तो अंदर में यही आता है कि चलो वो पीड़ा से मुक्त हुआ और उसको भी दुआएं दो।
जी।
ये नहीं कि उसको दुआएं नहीं देना है, उसको भी दुआएं दो कि आगे के जीवन में तुम्हारे ऐसी कोई पीड़ा तुम्हें न मिले या ऐसी कोई पीड़ा से तुम्हें गुजरना न पड़े। जो तुम्हारे वो पीड़ा थी वो यहीं ख़त्म हो गई शरीर के साथ ही, आगे तुम्हारी यात्रा मंगलमयी हो और अच्छे से अच्छे हो, यही दुआएं करें।
जी, माना कहीं ना कहीं अपने आप को अपने अंदर इतनी शक्ति भरनी पड़ेगी कि ऐसी सिचुएशन को हम फेस कर सकें। दीदी
माना वो तो सिचुएशन को देखने के नज़रिए से हम उस तरह से रिस्पॉन्स निकाल सकते हैं।
जी।
अगर हम ये स्वार्थ में आकर के सोचने लगेंगे कि अब मेरा क्या होगा इस व्यक्ति के जाने से, अब पता नहीं लोग मुझे पूछेंगे नहीं पूछेंगे, क्या होगा।
हम्म।
माना जब व्यक्ति अपना स्वार्थ देखता है तो उसको ज़्यादा कभी-कभी रोना आ जाता है।
जी, क्योंकि दीदी डिपेंडेंसी होती है, इसीलिए वो ज़्यादा वो हो जाता है।
हाँ, तो अपना स्वार्थ के बजाय उस आत्मा की कामना करने का आप सोचो कि अब हमेशा के लिए जब जा रही है तो मुझे उसको बहुत अच्छे से विदाई देनी है, ताकि बहुत सुखी हो, उसका आगे का जैसे समय और अच्छा हो, अच्छा घर उसको हो मिले, अच्छे स्थान पर जन्म मिले, अच्छे रूप से जन्म मिले उसको।
हम्म।
तो जब इस दृष्टिकोण से उस सिचुएशन को देखेंगे तो शायद आपको दुआ देना और सहज हो जाएगा।
दीदी जैसे अम, हमने अम, देखने में आता है कि अगर शरीर में कोई बीमारी आए, जैसे मुझे अभी किसी बहन ने बताया सिचुएशन उनकी कोई रिलेटिव्स के सामने आई कि उन बहन को बहुत सालों से कोई बीमारी थी, शारीरिक बीमारी, जिससे वो दर्द वो सहन नहीं कर पा रही थी, क्योंकि वो ठीक नहीं हो रहा था तो उन्होंने वो सुसाइड किया, है ना, अपना शरीर इस तरह से त्याग किया। तो वहाँ पर उस सिचुएशन में जब शरीर हमें इतना तंग कर रहा है, वहाँ सहन या सामना हमें क्या करना चाहिए?
ऐसा है कि आज की दुनिया के अंदर ये तो ज़रूर है कि सहन शक्ति बहुत कम हो गई है इंसानों के अंदर, और इसलिए माना अगर छोटी सी भी बात होती है तो भी ज़्यादा तकलीफ़ महसूस होती है।
जी।
मैंने कई बार हॉस्पिटल में ऐसे पेशेंट्स भी देखे कि भाई जो सचमुच है बीमारी, ऐसा नहीं कि बीमारी नहीं है, हाँ, ऑपरेशन किया हुआ है, लेकिन साइकोलॉजिकल इफ़ेक्ट उनके ऊपर इतनी आ जाती है कि उनको लगता है मेरा ऑपरेशन हुआ और मैं बहुत ज़्यादा बीमार हूँ। तो मानसिक रूप से साइकोलॉजिकली उस बीमारी का स्वरूप बन जाते हैं, और जब बीमारी का स्वरूप बन जाते हैं तो नेचुरल है संकल्पों से वो बीमारी की पीड़ा और बढ़ा देते हैं।
जी। हम्म।
और तब ऐसे लोगों के मुख से मैंने यही सुना है, अक्सर मैं कई बार हॉस्पिटल में जाती हूँ तो मैं यही सुनती हूँ कि कई पेशेंट्स करा भी रहे हैं और फिर जैसे अंदर ही अंदर भगवान को कह रहे हैं प्रभु उसे तुम तुम मुझे उठा लेता था।
हम्म।
माना इतना जल्दी घुटना टेक देते हैं कि भाई थोड़ी भी सहन, अभी ऑपरेशन हुआ है, उस घाव को ठीक होने में समय लग सकता है, लगेगा ही, तो वो घाव थोड़ा दर्द तो करेगा ही, है ना। आज छोटा सा घाव भी होता है तो भी दर्द करता है, तो ऑपरेशन का बड़ा घाव हो तो वो कुछ दिन जब तक वो चमड़ी ठीक होती है तब तक घाव करेगा तो सही, दर्द करेगा सही, लेकिन वो सहन करने की शक्ति नहीं है।
हम्म।
और इसीलिए व्यक्ति अक्सर ये कह देता है कि इसे तो भगवान मुझे उठा लेता था, मैं ख़त्म हो जाती थी, या ऑपरेशन मेरा फेल हो जाता। मतलब इतना नेगेटिव थिंकिंग।
जी, पर दीदी
तो हम ये कहना चाहते हैं कि बीमारी माना ये नहीं कि भाई आप कुछ नहीं कर सकते हैं अभी और वो बीमारी ही जैसे तो ख़त्म हो जाना ही एक सॉल्यूशन है।
खत्म हो जाना ये सॉल्यूशन नहीं है, क्योंकि जो व्यक्ति का कार्मिक अकाउंट है उसको उसको भोगना ही है, चाहे दुख दर्द में आकर के भोगे या खुशी से भोगे, है ना।
हम्म। जी।
तो क्यों नहीं आध्यात्मिकता या मेडिटेशन हमें शक्ति प्रदान करती है उसको सहन करने की। और जब उसको सहन कर लेते हैं और अच्छे वाइब्रेशंस जहां अपना घाव है उस जगह पर भी हम लोग कई बार देखते हैं, जैसे दुनिया में रेकी हीलिंग चलता ही है आजकल, इसी तरह मेडिटेशन में भी हम यही एक हीलिंग की टेक्निक को अपनाते हैं कि अपने ही जो घाव है, अपने ही जो बीमारी है, उसके ऊपर मेडिटेशन के द्वारा आत्मा की किरणें या परमात्मा से भी किरणें लेकर के फोकस करना। जैसे धूप में खड़े रहो तो सूर्य के जैसे लाइट आती है, वो किरणें आती है तो गर्माइश महसूस होने लगती है।
जी, कीटाणु भी अपने आप मरते हैं।
इसी प्रकार मेडिटेशन में भी परमात्मा की सुप्रीम पावर की जैसे लाइट हमारे ऊपर आ रही है, और खास करके उस जगह को फोकस करिए कि जहां पर वो बीमारी है, और उसको फोकस में लाते हुए जैसे उसको वो शक्ति की किरणें मिल रही है और हीलिंग बहुत फास्ट हो रहा है, बॉडी का हीलिंग बहुत फास्ट हो रहा है। इस तरह के पॉजिटिव संकल्प करते हैं, पॉजिटिव विचारों के वाइब्रेशंस अपने आप को ही देना होता है, और जब वो देते हैं तो कई बार देखा है कि बड़े से बड़ी असाध्य बीमारी भी ठीक होने लगती है।
जी। थॉट पावर से।
थॉट पावर से, अच्छे शुभ वाइब्रेशंस से, है ना।
जी।
तो शुभ भावना, शुभ कामना के वाइब्रेशंस, शुभ संकल्पों के वाइब्रेशंस जितना हम देते हैं, परमात्मा की शक्ति के वाइब्रेशंस, तो हीलिंग बहुत फास्ट हो जाती है और उसको ओवरकम करना बहुत इजी हो जाता है। जरूरी नहीं है कि हम सुसाइड करें।
हम्म।
सुसाइड करने से वो बीमारी कोई ठीक होने वाली नहीं है। On the contrary you carry forward, आपका वो हिसाब आगे चलता है, माना आगे भी आपको जन्म में ऐसी पुनः बीमारी होगी और जितना आपको भोगना है वो भोगना को तो चुक तो करना ही पड़ेगा।
हम्म। जी, तो कहीं ना कहीं अभी सामना करना ज़्यादा समझदारी है, किसी ना किसी टेक्निक से अपने आप को हील करना।
समझदारी है। हम्म।
पर दीदी जैसे अगर तो जैसे आपने कहा ऑपरेशन हुआ, तो वहाँ तो कहीं ना कहीं उम्मीद रहती है कि हम थोड़े समय के बाद ठीक हो जाएंगे। कुछ बीमारियों में उम्मीद ही नहीं होती कि पता नहीं कब तक चलेंगी, इससे अच्छा तो शरीर ही छूट जाए।
हम्म।
तो वो दर्द जिसका कोई एंड he नहीं है, उसमें लोग अक्सर देखा गया है सुसाइड करना ऑप्ट करते हैं कि अब नहीं सहन होता। तो वहाँ पर अपने आप को पॉजिटिव कैसे करें?
ऐसा है कि ये सारा जो है संकल्पों का खेल है।
जी।
सहन करना न करना, बीमारी के स्वरूप को मैंने वहाँ तक देखा कि कईयों को कैंसर जैसी बीमारी हुई है, लेकिन अपने विचारों के शक्ति से उसको भी हील कर दिया है और उसको हील करके आज स्वस्थ है।
हम्म।
और स्वस्थ ही नहीं सिर्फ, सारा रूटीन कार्य जैसे पहले करते थे वैसे ही करते हैं। जिन लोगों ने कीमो लिया है ऐसे लोगों को भी वो असाध्य स्वरूप की बीमारी भी ठीक हो जाती है।
हम्म।
तो ये सारा मन का खेल है एक प्रकार से। जिस तरह के वाइब्रेशंस को आप एडॉप्ट करेंगे वो चीज़ आपको अधिक तकलीफ देगी या अधिक आपको जैसे उसमें राहत का अनुभव कराएगी। मैंने ये भी देखा है कि कई बार कई लोग जैसे बहुत कॉन्शियस हो जाते हैं कुछ बीमारियों के और वो अपने संकल्पों से बीमारी क्रिएट कर लेते हैं,
हम्म।
है ना। ऐसे मुझे एक बहन की बात याद आती है कि उसको हमेशा कैंसर से बहुत डर रहता था। किसी का भी समाचार सुनती थी कि ये फलाना व्यक्ति कैंसर से मर गया तो उसको बहुत फील होता था और उसके मुख से यही निकलता था, कैंसर किसी को नहीं होना चाहिए।
हम्म।
और खुद के लिए भी वो वाइब्रेशन देती, मुझे कैंसर कभी नहीं होना चाहिए, मुझे कैंसर कभी नहीं होना चाहिए। और सचमुच एक दिन आया कि उसको कैंसर हो गया। तो संकल्पों से भी, एक भय से उस चीज़ को आवाहन किया था उसने। और इसलिए जब उसके शरीर में कैंसर के कीटाणु हो गए, फिर परेशान होने लगी और परेशान होकर के फिर कहने लगी कि अरे भाई ये तो नहीं होना चाहिए था, ये कैसे हो गया। बहुत दुखी हो गई उस बात को लेकर के, अब तो मैं मर ही जाऊंगी, अब मैं ठीक हो ही नहीं सकती हूँ, ये ऐसे भी माना इतने नेगेटिव थॉट। तो देखा वो कि वो कैंसर के जो सेल्स थे, वो जो कीटाणु थे, वो बहुत फास्ट मल्टीप्लाई होने लगा। फिर जब उसको कहा गया कि शायद तुम्हारे संकल्पों से, क्योंकि फैमिली हिस्ट्री में किसी को इस प्रकार की तकलीफ नहीं है, तो तुम्हें कैसे हो सकता है, तो फिर जाकर के उसको कहा कि शायद तेरे संकल्पों से, क्योंकि तुम्हें उसी चीज़ का भय था, डर था, इसीलिए तुमने अपने आप में उसको क्रिएट किया है अपने विचारों से।
जी, वो डर
खाली भय के साथ दूसरे के सामने वर्णन करना उतना ही नहीं था, लेकिन एकांत में बैठ करके भी शायद उस बात के ऊपर वो बहुत सोचती थी।
हम्म।
तो अपने अंदर खुद क्रिएट किया। अब क्रिएट किया और क्रिएट करने के बाद भी ये सोचना कि अब मैं जिंदा रहूंगी नहीं, अब मुझे बहुत तकलीफ भोगनी पड़ेगी, तो जरूर वो तो बहुत फास्ट मल्टीप्लिकेशन होता है।
हम्म।
उसके ही परिवार के किसी सदस्य ने जो डॉक्टर थे तो उसको कहा कि शायद तुम पॉजिटिव थॉट्स करके देखो, और पॉजिटिव थॉट्स मैं एकदम स्वस्थ हूँ, मुझे कुछ नहीं हुआ है, मुझे कोई बीमारी नहीं है, मैं एकदम स्वस्थ हूँ और मैं सदा स्वस्थ ही रहूंगी। आगे के लिए भी जैसे एक पॉजिटिव वाइब्रेशंस अपने आप को दे दिए। जब इस प्रकार का उसने अभ्यास करना शुरू किया तो वो कैंसर जैसी बीमारी ठीक हो गई, क्योंकि जो संकल्पों से क्रिएट हुई थी वो संकल्पों से ही खत्म हो गई, है ना, और वो स्वस्थ रहने लगी।
हम्म। तो दीदी कितना समय लग सकता है विचार शक्ति से कोई भी बीमारी?
वो तो अपने ऊपर है कि हम कितना पॉजिटिव एनर्जी से, कितनी दृढ़ता के साथ उस चीज़ का अभ्यास करते हैं, है ना।
जी।
जितना दृढ़ता से करेंगे और बार-बार करेंगे तो उसका प्रभाव और ज़्यादा होगा।
जी।
और आजकल तो ये भी एक थेरेपी निकली है कि आप जो है वाटर थेरेपी जिसको कहते हैं कि पानी के ऊपर भी आप जब पानी पीते हैं तो उस समय यही वाइब्रेशंस अंदर रिलीज करके दो मिनट जैसे वाइब्रेशंस दो के मैं जो पानी पी रही हूँ उससे मैं एकदम स्वस्थ हो रही हूँ, और इस तरह के वाइब्रेशंस करके फिर वो पानी को पीते हैं तो भी धीरे धीरे वो पानी ही दवाई का काम करने लगता है।
हम्म। तो दीदी आधार क्या है विचार शक्ति थेरेपी का, क्या आधार है?
कौन सा आ, पानी का या संकल्पों का?
इस जो संकल्पों की शक्ति हम यूज़ करते हैं।
संकल्पों की शक्ति तो आज बहुत पावरफुल है। आज दुनिया के अंदर इसके ऊपर भी काफ़ी रिसर्च हो रहे हैं, है ना।
जी।
खास करके आपने किताब पढ़ी होगी कि द सीक्रेट, कैसे मनुष्य अपने ही संकल्पों से बहुत कुछ आवाहन भी कर सकता है और अपने ही संकल्पों से उसको नष्ट भी कर सकता है।
हम्म।
तो मनुष्य जीवन के अंदर संकल्प तो एक बीज है, माना बीज से जैसे एक पूरा वृक्ष और उसके फल फूल सब लगने लगते हैं, इसी तरह जिस क्वालिटी का संकल्प आप करो, विचार करो, उसी क्वालिटी के आधार पर आपकी पूरी दुनिया आप बना देंगे।
हम्म।
अच्छी पॉजिटिव भी बना सकते हैं तो नेगेटिव भी बना सकते हैं।
जी। तो माना संकल्पों को कहीं ना कहीं हमें बहुत ध्यान से लेना चाहिए, क्योंकि हम यही एस्पेक्ट हैं जो इग्नोर कर देते हैं।
हाँ,
आज के समय में अगर हम देखें हमारे एक्शंस और हमारे संकल्प बिल्कुल डिफरेंट डायरेक्शंस में जा रहे होते हैं, इसका क्या इम्पैक्ट हो सकता है दीदी?
जी। ऐसा है कि मनुष्य का संकल्प जो चल रहा है इतना सूक्ष्म स्तर पर चल रहा है कि शायद उसके बारे में अवेयरनेस नहीं है, इसलिए संकल्प दूसरी दिशा में है, एक्शंस दूसरे दिशा में है।
जी। हम्म।
एक्शंस के प्रति तो फिर भी वो कॉन्शियस है, लेकिन संकल्पों के विषय में वो कॉन्शियस नहीं है, अवेयरनेस नहीं है, उसके अंदर दिखते नहीं है, बहुत सूक्ष्म स्तर पर है।
क्योंकि वो दिखते नहीं हैं। हम्म।
और इसीलिए कॉन्शियस के प्रति, एक्शंस के प्रति अवेयरनेस है होने कारण उसको दिखाई देता है,
क्योंकि एक्शन का रिजल्ट मिलेगा, संकल्पों का नहीं मिलेगा।
हम्म लेकिन कहीं ना कहीं वो एक्शन भी वो डायरेक्टेड बाय वो विचारों से है। जो हमें लगता है कि मेरे विचार अलग दिशा में है, लेकिन नहीं, वो विचार भी शायद कहीं ना कहीं उसी को सपोर्ट कर रहा है, तभी वो कर्म होता है।
हम्म। हम्म।
बिना विचार के कर्म नहीं हो सकते। They are contemporary with one another, एक दूसरे के जैसे पोषक है। जैसा व्यक्ति कर्म करता है वैसे उसके विचार चलते, जैसा विचार चलता है वैसे कर्म होते। तो जैसे एक दूसरे के कनेक्टेड है, एकदम डीपली कनेक्टेड है।
जी।
इसलिए ये नहीं कह सकते हैं कि भाई मेरे मन के भाव कुछ और है और मेरा कर्म कुछ और हो गया मेरे से। जब कई बार कई लोग ये कह देते हैं मैं करना नहीं चाहती थी, हो गया मेरे से, सूक्ष्म में कहीं ना कहीं करने का विचार था उनका। या कई बार ये भी हो सकता है कि हम अवेयर नहीं हैं कि हमारे विचार क्या कह रहे हैं हमें।
जी।
जैसे मान लो कि अकॉर्डिंग टू द रिसर्च, जो दुनिया में रिसर्च चल रही है उसके हिसाब से तो यही माना जाता है कि हमारा ब्रेन जो है नहीं शब्द को आइडेंटिफाई नहीं करता है।
हम्म।
और इसलिए मुझे, जैसे वो बहन ने कहा मुझे कैंसर नहीं होना चाहिए, मुझे कैंसर नहीं होना चाहिए, मुझे कैंसर नहीं होना चाहिए, उसका ये डर था मुझे कैंसर नहीं होना चाहिए, किसी भी हालत में मुझे कैंसर नहीं होना चाहिए। वो बोलती भी यही थी, सोचती भी यही थी। अब ब्रेन जब नहीं शब्द को आइडेंटिफाई नहीं करता है तो नहीं उसमें से निकाल दो तो क्या होगा?
हम्म। होना चाहिए।
मुझे कैंसर होना चाहिए, मुझे कैंसर होना चाहिए, है ना। तो अब कैंसर होगा उसको, तो हुआ उसको प्रैक्टिकली, क्योंकि नहीं शब्दों को आइडेंटिफाई नहीं करता है।
जी।
क्योंकि बेसिकली देखा जाए तो ह्यूमन बीइंग अपने ओरिजिनल स्वरूप में, जैसे संसार के या सृष्टि के चक्र की आदि को देखा जाए कि जब सतयुग था, त्रेता युग था, माना जिसको कहा जाए एक वैकुंठ का समय, भारत में ही वो वैकुंठ हुआ है।
हम्म।
और उस वैकुंठ या स्वर्ग या बहिश्त या पैराडाइज जो भी नाम हम दे, उस समय में भारत में जब वो समय था या संसार में जब वो समय था, तब लोग इतने पॉजिटिव थे, दिव्य गुणों से पूर्ण थे।
तो वो नेगेटिव सोचते ही नहीं थे, इसीलिए उनके विचारधारा में नहीं शब्द आता ही नहीं था। पॉजिटिव एफर्मेशंस होते थे उनके, जितने भी सेंटेंसेस निकलते थे पॉजिटिव निकलते थे।
जी।
और इसलिए जब पॉजिटिव एफर्मेशन से उन्होंने जीवन जिया है तो कहीं ना कहीं हम उनके ही तो वंशज हैं। और इसीलिए हमारी जो ये बनावट है, ईश्वर ने जो ये मनुष्य ब्रेन बनाया है या मनुष्य बनाया है, उस डिक्शनरी के अंदर, उसके अंदर जो डिक्शनरी है, उस डिक्शनरी के अंदर नेगेटिव शब्द ही नहीं है, यानी नहीं शब्द ही नहीं है।
जी।
इसीलिए ब्रेन उस नहीं शब्द को आइडेंटिफाई नहीं कर पाता है।
जी।
प्रैक्टिकली अनुभव किया होगा कि कई बार कई लोग सोचते हैं मुझे गुस्सा नहीं आना चाहिए, मुझे गुस्सा नहीं आना चाहिए, उस दिन सबसे ज्यादा गुस्सा आता है।
जी।
उसका कारण यही है कि बार बार जो सोचता है मुझे गुस्सा नहीं आना चाहिए, आज ये कोई भी प्रकार की हरकत करे मुझे गुस्सा नहीं आना चाहिए, लेकिन हमारा ब्रेन नहीं शब्द को आइडेंटिफाई नहीं कर रहा है, तो मुझे गुस्सा आना चाहिए, मुझे गुस्सा आना चाहिए, और इसीलिए उस दिन मैक्सिमम गुस्सा आता है।
जी।
फिर कहते पता नहीं आज मैंने इतनी बार सोचा तो भी गुस्सा क्यों आ गया। लेकिन ये हमें समझने की ज़रूरत है कि हमारी ब्रेन की डिक्शनरी में नहीं जैसा कोई शब्द ही नहीं है, क्योंकि originally we were so much positive and pure beings,
जी।
तो नेगेटिव शब्द उसकी डिक्शनरी में है ही नहीं,
दीदी, यहाँ हम एक बात पूछना चाहते हैं कि नेगेटिव शब्द भी एक संकल्प की तरह निकलता है और पॉजिटिव स्टेटमेंट भी एक संकल्प की तरह निकलती है, तो दो संकल्पों में ऐसा क्या अंतर है कि ब्रेन आइडेंटिफाई नहीं करता?
वही नहीं शब्द को आइडेंटिफाई नहीं करता है, क्योंकि originally we are positive beings, pure beings.
हम्म।
तो जो प्योर चीज़ है तो वो इम्प्योरिटी को आइडेंटिफाई नहीं करती है।
हम्म।
और इसीलिए जब हम ये सोचते हैं मुझे गुस्सा नहीं आना चाहिए तो गुस्सा ज़्यादा आता है, क्योंकि नहीं शब्द को उसने काट दिया, रिजेक्ट कर दिया, उसकी डिक्शनरी में है ही नहीं वो चीज़, तो वो उसको समझ नहीं पाते हैं, तो इसीलिए ज़्यादा गुस्सा आता है।
जी।
मुझे बीमारी नहीं होनी चाहिए तो उसको बीमारी होती है।
कितनी सुंदर बात दीदी कि कहीं ना कहीं हम अपनी मशीनरी को ही नहीं समझ पा रहे हैं।
नहीं समझ पा रहे हैं।
जी।
हमारी जो इंटरनल ब्रेन की मैकेनिज्म है उसको ही हम नहीं जानते हैं, इसलिए कई प्रॉब्लम्स आते हैं जीवन के अंदर।
हम्म। वाह। जी, बहुत अच्छी बात हमें जानने को मिली कि हमें ही अपने ही मशीनरी को कैसे चलाना है हमें ही नहीं पता। अगर पता चल जाए तो कितनी प्रॉब्लम्स हमारी लाइफ की ठीक हो सकती हैं। दीदी, एक सिचुएशन और हम आपसे जानना चाहते हैं, जैसे अभी रिसेंट केदारनाथ में हुआ, ऐसी सिचुएशन में कोई इंसान फंसा हो, उस सिचुएशन को कैसे वो सहन करे या सामना करे?
ऐसा है कि जब नेचुरल कैलामिटीज़ आती है तो वो किसी को बोल के तो आती नहीं है, है ना।
जी।
तो उसके लिए मेंटली अपने आप को प्रिपेयर करना ही होता है कि भाई ये जो सिचुएशन आई है ये तो एक कुदरती आपदा है और कोई मैन मेड तो है नहीं जो हम उसके ऊपर गुस्सा निकालें, लेकिन शायद कहीं ना कहीं मनुष्य के ही कर्म ऐसे हैं जिस कारण प्रकृति भी अपना प्रकोप दिखाती है, और जब प्रकृति अपना प्रकोप दिखाती है तो फिर उस सिचुएशन को सहन करते हुए उसको पार करना ही समझदारी है।
हम्म। हम्म।
ये नहीं कि हम जैसे उस समय हार जाए, हिम्मत हार दे कि अभी तो हम बस गए कि गए, ख़त्म हो गए। ये कमज़ोर विचार करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन कहीं ना कहीं ईश्वर से शक्ति लेकर के ये प्राकृतिक प्रकोप भी मुझे कुछ सिखाना चाह रहा है, या ईश्वर मेरे द्वारा इस सिचुएशन में भी कोई कार्य कराना चाहता है कि मैं कैसे सबका मददगार बनूं, है ना।
हम्म।
तो उस रीति से अगर उसको देखेंगे और उस रीति से अपनी साइकोलॉजी को तैयार करेंगे तो कितनी भी विपरीत परिस्थिति में भी आप जैसे दूसरों के लिए एक हेल्पिंग हैंड बन जाएंगे और उस रीति से उसको हेल्प करते हुए बाहर निकालेंगे,
अपना एटीट्यूड पॉजिटिव रख के, नज़रिया अपना ठीक रख के हम किसी भी सिचुएशन से निकल सकते हैं।
निकल सकते हैं।
तो दीदी बहुत सुंदर आपने हमें बताया कि कैसे हमें अपने जीवन को स्मूथली चलाना है, पर क्योंकि समय पूरा हो रहा है हम आपकी आपसे इजाज़त चाहते हैं। अगली कड़ी में हम इसी चर्चा को ज- जारी रखेंगे। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो दर्शकों, कितनी सुंदर बात हमें जानने को मिली कि हमें अपने आप को समझना ही पड़ेगा। जो संकल्प हम लेते हैं उन्हें कहीं ना कहीं हमें बहुत सोच समझ कर लेना चाहिए, क्योंकि वो हैं जो हमारी अ, जीवन को डायरेक्शन देते हैं। जो हमारा फ्यूचर आने वाला है वो हम हमारा डिसाइड अभी से होता है कि हम क्या सोचते हैं, फिर हम उसको हम कैसे एक्शन में लाते हैं। तो दर्शकों, अगली कड़ी आप ज़रूर देखिए, क्योंकि हम इसी पर चर्चा करेंगे कि हमें डिफरेंट सिचुएशंस में कैसे सहन करना है। तो आज का
आईडी है Avahan one zero eight at the rate Gmail dot com.